आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
सवाल यहाँ पे कह रहा है increase in the girth of plant is known as या फिर डन बाय, यानी कि हमारी जो इंक्रीज होती है गर्थ किसकी, हमारे प्लांट की, वो किसके द्वारा की जाती है या फिर क्या कहलाई जाती है, उसके बारे में बात करनी है। ठीक है, देखिए बेसिकली गर्थ की बात हो रही है। गर्थ को हम क्या बोल सकते हैं, डायामीटर। जो हमारा डायामीटर होता है प्लांट का, वो अगर इंक्रीज हो रहा है तो वो बेसिकली गर्थ है। यानी देखिए प्लांट अगर इस प्रकार से इंक्रीज कर रहा है तो वो उसकी हाइट होती है। ठीक है, हाइट में इंक्रीज हो रहा है, लेकिन अगर हमारे प्लांट की चौड़ाई इंक्रीज हो रही है तो वो बेसिकली गर्थ होती है। तो ये जो हमारी ग्रोथ होती है गर्थ की, ये हमारी कौन से टाइप क्या कहलाई जाती है उसके बारे में बात करनी है। देखिए बेसिकली हमारे प्लांट के अंदर जो ग्रोथ होती है वो किसके द्वारा अकम्प्लिश की जाती है, हमारे जो मेरिस्टेम्स होते हैं उनके द्वारा अकम्प्लिश की जाती है। मेरिस्टेम्स क्या होते हैं? मेरिस्टेम हमारे स्पेसिफिक रीजन्स होते हैं जहाँ पे हमें देखने को मिलते हैं मेरिस्टेमेटिक सेल्स, और ये जो मेरिस्टेमेटिक सेल्स होते हैं ये हमारे एक्टिवली डिवाइडिंग सेल्स होते हैं। ठीक है, यानी कि ये क्या है, ये हमारे डिवाइड करते करते नए सेल्स को कंटिन्यू ऐड ऑन करते रहते हैं हमारे मेरिस्टेमेटिक रीजन्स के अंदर, जो कि हमारे सेल्स जो बने हैं वो हमारे क्या करते हैं, डिफ्रेंशिएट करते हैं और मैच्योर हो जाते हैं। ठीक है, तो देखिए अगर मैं बात करूं तीन प्रकार के मेरिस्टेम होते हैं हमारे पास बेस्ड ऑन their location. एक होते हैं एपिकल मेरिस्टेम, एक होते हैं इंटरकैलरी और एक होते हैं लेटरल। देखिए लेटरल वाले जो है वो साइड वाइज लोकेटेड होते हैं हमारे प्लांट के, ठीक है ना, ऐसे साइड में लोकेटेड रहते हैं प्लांट के। बात करूँ इंटरकैलरी की तो ये हमारे इंटरनोडल रीजन पे प्रेजेंट होते हैं, या फिर मैं बात करूँ हमारी जहाँ पे जो लीफ बर्ड्स आती हैं वो हमारी जहाँ से आती हैं वहाँ पे इंटरकैलरी मेरिस्टेम होते हैं। और अगर बात करूँ एपिकल मेरिस्टेम की तो ये हमारे एपिक्सेस वाले रीजन पे प्रेजेंट होते हैं, यानी कि जो एपिकल बर्ड्स होती हैं वहाँ पे। ठीक है ना। अब देखिए अगर मैं बात करूं दो प्रकार की ग्रोथ जो है हमें देखने को मिल जाती है प्लांट के अंदर। एक होती है प्राइमरी ग्रोथ। ठीक है, देखिए प्राइमरी ग्रोथ की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे हमारे प्लांट के अंदर जो सेल्स हैं वो डिफ्रेंशिएट करते हैं, ठीक है, और साथ ही साथ में हमारी जो प्लांट की हाइट होती है वो इंक्रीज करना शुरू कर देती है। तो प्लांट की हाइट हमारी प्राइमरी ग्रोथ में होती है। लेकिन अगर मैं देखूँ, देखिए सेकेंडरी ग्रोथ जो होती है, ठीक है, उसके अंदर होता क्या है, सेकेंडरी ग्रोथ के अंदर हमारा जो प्लांट होता है उसकी गर्थ या फिर मैं इसको डायामीटर बोलूं या फिर चौड़ाई में अगर बात करूं तो वो इंक्रीज होती है किसके अंदर, हमारी सेकेंडरी ग्रोथ के अंदर। ठीक है, तो हमारा सेकेंडरी ग्रोथ में गर्थ इंप्रूवमेंट होती है और किसकी वजह से होती है, देखिए तो हमारे जो लेटरल मेरिस्टेम होते हैं वो हमारे रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जैसे कि वैस्कुलर कैम्बियम, कॉर्क कैम्बियम, ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं किस चीज़ के लिए, हमारी सेकेंडरी ग्रोथ के लिए, यानी कि गर्थ को बढ़ाने के लिए कुछ इस प्रकार से। ठीक है, तो अगर मैं देखूं तो मेरा राइट आंसर क्या होगा दिए गए सवाल के लिए, वो हो जाएगा मेरा option D, that is secondary growth. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।